हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube channel world of investment trade में। आज हम बात करेंगे tata power share के बारे में। ये शेयर आ, हम लोग देखेंगे, ये LONGTERM investment के लिए है ये शेयर। आ, मैं इसके काफ़ी थोड़ी लंबी वीडियो रहने वाली है। आ, जो लोग LONGTERM investment करते हैं उनके लिए ये अच्छी वीडियो है, उनके लिए बहुत काम की चीज़ है ये। तो tata power आप सभी को पता है एक बहुत बड़ा ब्रांड है पावर सेक्टर में, और आप सभी को पता ही होगा कि इलेक्ट्रिकल व्हीकल अभी आने वाली है, अगले 10 साल में बहुत तेज़ी से बढ़ने वाली है, क्योंकि पेट्रोल डीजल जो कारें हैं या गाड़ियां हैं, आ, कुछ भी जितने भी व्हीकल्स हैं वो आउट ऑफ मतलब बाहर स्क्रैप पॉलिसीज़ भी आ गई हैं, तो ये सब अभी बंद हो जाएंगी। और वो जितने इलेक्ट्रिकल व्हीकल उनके लिए चाहिए चार्जिंग स्टेशन, तो चार्जिंग स्टेशन जो tata power के सबसे ज़्यादा हैं अभी, और इन, इनके बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं। ऑलरेडी इन्होंने काफ़ी अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर लिया है। तो tata power जो शेयर है इसका LONGTERM के लिए बहुत अच्छा बेनिफिट होने वाला है। और ये जो tata power share है ये इलेक्ट्रिक मेनली मैं ये इस सेंस में बोल रहा हूँ, ये इस चीज़ के लिए बोल रहा हूँ क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने में अलग-अलग तरीके से प्रोड्यूस कर रही है, जैसे कोल के थ्रू प्रोड्यूस कर रही है, आ, फिर आ, कोल के थ्रू कर रही है, फिर आप बोल सकते हैं रिन्यूएबल एनर्जी बोलते हैं। रिन्यूएबल एनर्जी मतलब कि जो फिर से प्रोड्यूस हो सके, जैसे कोल और आ, कोल जो है वो नॉन रिन्यूएबल एनर्जी में आता है, मतलब उसको फिर से प्रोड्यूस किया नहीं जा सकता, एक बार हो गया तो फिर वेस्ट हो जाता है वो। रिन्यूएबल एनर्जी में कौन सा आता है? एक तो सोलार आता है, सोलार आप सभी को पता होगा, सोलार पैनल्स आते हैं अपनी छत में लगाते हैं। फिर सोलार वाटर पंप्स आते हैं, मतलब आप खेतों में किसी को पानी पंप करना है तो उसके लिए सोलार पंप्स आते हैं। आ, तो ये कुछ कुछ अलग-अलग तरीकों से हाइ-, हाइड्रो मतलब पानी के थ्रू भी है, तो ऐसे अलग-अलग तरीके से ये प्रोड्यूस करती है इलेक्ट्रिसिटी tata power. तो काफ़ी सारे एरिया में है आ, ये tata power. तो ये बहुत ही अच्छा शेयर है LONGTERM investment के लिए। तो आ, आप देख सकते हैं कुछ दिनों से इसी रेंज में ही ये ट्रेड कर रहा है, काफ़ी बड़ा रेंज है वैसे तो, लेकिन ये काफ़ी बड़े रेंज में ये ट्रेड कर रहा है। बट ये अपना एक रेजिस्टेंस को भी ब्रेक किया अभी करंटली, और ये बहुत तेज़ी से ऊपर भागने वाला है या तेज़ी से बढ़ने वाला है। बट ये शॉर्ट टर्म है, बट LONGTERM में देखेंगे, LONGTERM में ये बहुत ही अच्छा शेयर है, इसे खरीद करके आप बैठ सकते हैं, इसे बेचिएगा मत, ये मेरा सुझाव है। तो अभी आगे चलते हैं, इसके, अ, प्रेजे-, इसके स्लाइड्स है, अ, स्लाइड्स में देखेंगे, इसके कंपनी के बारे में डिटेल में देखेंगे, समझेंगे इनके फ्यूचर के बारे में, अ, फ्यूचर में इनका क्या प्लान है, कितना ग्रोथ होने वाला है, किस किस तरीके से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करती है, क्या इनके बेनिफिट है, क्या नुकसान है, इनके फाइनेंशियल भी देखेंगे। और आखिरी में हम लोग देखेंगे कि हमें कितना इन्वेस्टमेंट, अ, करना चाहिए, कैसा करना चाहिए, वो सब डिटेल देखेंगे। तो आइए चलते हैं इसके स्लाइड्स के प्रेजेंटेशन में।
चलते हैं इसके प्रेजेंटेशन में, आ, एक स्लाइड्स देखेंगे इस शेयर के, tata power share के बारे में। और मैंने ये थंबनेल भी डाला हुआ है, इलेक्ट्रिकल व्हीकल के लिए ये शेयर जो है ये tata power अधूरा है, क्योंकि इसी से ही पूरा इलेक्ट्रिसिटी मिलेगा। तो आप ये देख सकते हैं मेरे चैनल का लोगो है, बट अभी चलते हैं इसके स्लाइड्स में। तो सबसे पहले स्लाइड में चलेंगे। Tata power is the mindset of a plant transformation on multiple fronts. तो जो tata power है वो ट्रांसफॉर्म हो रहा है, ये मतलब वो अपने आप को चेंज कर रहा है। तो वो कैसे चेंज कर रहा है, बहुत सारी चीज़ें रीजंस हैं। थिंक बिग मतलब बड़ा सोच है, कस्टमर की ओर झुकाव है इनका, और ये सस्टेनेबिलिटी मतलब स्टेबिलिटी है, और इनोवेट नए नए तरीके से ये बिजनेस करना चाहती है। तो सबसे पहले देखेंगे कि ये जो है पोर्टफोलियो को चेंज कर रहे हैं, मतलब थर्टी परसेंट क्लीन पोर्टफोलियो था मतलब रिन्यूएबल का, अब उसको सिक्सटी परसेंट बना रहे हैं फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी फाइव तक। कस्टमर सेंटर मतलब कमोडिटी प्लेयर था, अब सर्विस प्रोवाइडर एंड कस्टमर तक आ रहा है ये। अभी जो है ग्रोथ के लिए स्केल अप कर रहा है, मतलब अभी जो है ट्वेल्व पॉइंट एट गीगावाट का है जनरेट करता है ये इलेक्ट्रिसिटी। अभी आने वाले टाइम में twenty five gigawatt financial year twenty five तक ये जनरेट करेगा, तो काफ़ी बड़ा ग्रोथ होने वाला है। अभी देखिए ये थ्री मिलियन कस्टमर है अभी फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी में, फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी फाइव तक ट्वेंटी मिलियंस हो जाएंगे, तो बहुत बड़ा जंप होगा इनका। तो छः से सात गुना सोच सकते हैं इनका जंप होने वाला है कस्टमर बेस में। तो ये एक मेन था। उसके बाद देखते हैं आगे कि new growth areas nurtured and balance sheet strengthen to prepare for Tata power two point zero. इसका मतलब ये है कि अभी जो tata power है वो क्लीन एनर्जी, आप ये देख सकते हैं ये जो कलर है फाइनेंशियल ईयर नाइनटीन का है, और जो दूसरा कलर है ये वाला डार्क कलर, ये जो है फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी वन का है। तो अभी जो टोटल कैपेसिटी का जो रिन्यूएबल एनर्जी है थर्टी फाइव परसेंट बनाता है tata power. आने वाले कुछ समय में फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी वन में ये फोर्टी परसेंट हो जाएगा, या हो चुका है बोल सकते हैं। तो ये क्लीन एनर्जी के तरफ आ, आ, अग्रसर है या आगे बढ़ रहा है बोल सकते हैं। अभी देखिए सोलार का जो है, सोलार का जो है ये दो हज़ार उन्नीस में two thousand nine forty nine megawatt था, और दो हज़ार इक्कीस में ये four thousand seven forty six megawatt होने वाला है। तो इनका रिन्यूएबल कैपेसिटी वन पॉइंट सिक्स टाइम से बढ़, बढ़ जाएगा। अभी डिस्ट्रीब्यूशन है ये अभी टू पॉइंट सिक्स मिलियन था फाइनेंशियल ईयर टू थाउजेंड नाइनटीन में, फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी वन में इलेवन पॉइंट सेवन हो गया। तो काफ़ी बड़ा डिस्ट्रीब्यूशन में अंतर आया, आप देख सकते हैं पाँच से छः गुना हुआ है। अभी जो रूफ टॉप जो सोलार होते हैं इसमें पहले अठारह सिटी में था, अभी सौ सिटी में हो गया था। देख सकते हैं कितना बड़ा पाँच छः गुना हो गया है इनका। तो ये भी बड़ा चेंजेस है। अभी इलेक्ट्रिक व्हीकल का जो चार्जिंग स्टेशन है उसका जो है फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार उन्नीस में फोर्टी टू था, अभी फाइव फोर्टी थ्री हो गया। तो कितना बड़ा जंप हुआ है आप सोच सकते हैं। सो, इतना बड़ा, इतनी तेजी रफ्तार से ये tata power जा रहा है। अभी देखिए एक और क्या है, existing business strengthens growth areas showing traction, Deleveraging and promoter funding fortified balance sheet. देखिए ओवरऑल क्या है इसका, जो रेवेन्यू प्रॉफिट लॉस और जो डेप्ट क्या है, मतलब उधारी का कैसा है। तो रेवेन्यू देखिए फाइनेंशियल 2019 में 29,493 करोड़ का था, उसके बाद फाइनेंशियल ईयर 2020 में 28,948 का हो गया, उसके बाद फाइनेंशियल ईयर 21 में 33,079 हो गया, तो बढ़ा है इनका ओवरऑल जो रेवेन्यू। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखेंगे लगातार बढ़ता जा रहा है। फाइनेंशियल ईयर 2019 में 695 का प्रॉफिट था, फाइनेंशियल ईयर 2020 में 1231 का हुआ, उसके बाद फाइनेंशियल 21 में हो गया 1424, तो लगातार प्रॉफिट इनका बढ़ रहा है। अभी देखिए उधारी जो है इनके कम होते जा रहे हैं। डेप्ट जो मैट्रिक्स है 5.28 है, उसके बाद 4.7 और उसके बाद अभी 4.01, तो फाइनेंशियल ईयर 19 20 21 में लगातार इनका घटता जा रहा है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है इसके लिए। अभी देखिए compelling indicator for huge India green energy play, मतलब जो रिन्यूएबल रिसोर्स है या रिन्यूएबल एनर्जी की ओर ये कैसे अग्रसर हो रहा है। तो सबसे पहले तो ओवरऑल वर्ल्ड लेवल पे देखते हैं। इंडिया जो है आप ये देख सकते हैं sustainability under penetrated electricity market. अभी देखिए इंडिया में बहुत कम है अभी इलेक्ट्रिसिटी का कंजम्पशन, क्योंकि ये पर कैपिटा पावर कंजम्पशन दिया हुआ है। तो इंडिया में देख सकते हैं बहुत ही कम है। जो सबसे डेवलपिंग नेशन है यूएसए में वो काफ़ी बड़ा है, आप बाहर से ही समझ सकते हैं। उसके बाद ऑस्ट्रेलिया, उसके बाद जर्मनी है, चाइना है, वर्ल्ड एवरेज है, और ये देख सकते हैं फिर मैक्सिको है। तो इंडिया बहुत पीछे है अभी कंजम्पशन रेट में। तो आने वाले टाइम में काफ़ी तेज़ी से इसका कंजम्पशन बढ़ने वाला है, क्योंकि लोग गांव से शहर की ओर शिफ्ट हो रहे हैं। और स्मार्ट सिटी का भी गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है, तो उसको टाइम लगेगा, तो धीरे धीरे करके ये सब चीज़ें बढ़ेगी। अभी देखिए immense potential for capacity addition. देखिए कैपेसिटी जो है इसकी Tata POWER की, देखिए ये जो कलर है ये लेफ्ट साइड में जो दिया है ये पोटेंशियल है गीगावाट्स में, और इन्होंने इंस्टॉल कैपेसिटी अभी तक इंस्टॉल कर चुके हैं। तो सोलार में इन्होंने 35 कर चुके हैं और पोटेंशियल है 749 का, तो अभी काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा बचा हुआ है इनके पास, तो अभी काफ़ी तेज़ी से बढ़ने वाला है सोलार वाला। विंड का देखेंगे तो Tata POWER ने 38 किया हुआ है, 302 का पोटेंशियल है, तो काफ़ी अभी स्कोप है। सेम सोलार रूफटॉप में देखेंगे इसमें 2 है अभी Tata POWER का, 210 जाना है, तो काफ़ी बड़ा ऊपर जाना है अभी, सोच सकते हैं आप। बायोमास में 10 है, 23 जाना है। हाइड्रो में 5 है, अभी 20 जाना है, तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। तो यहाँ पर दिया हुआ है देखिए huge untapped renewable resource in India, solar potential 750 gigawatt, अभी 37 गीगावाट एज ऑफ नवंबर 20 तक कर रहे हैं। और विंड पोटेंशियल देखेंगे तो 300 गीगावाट का है, जिसमें से 38 गीगावाट अभी प्रोड्यूस कर रहे हैं। अभी देखिए राइजिंग पॉपुलेशन है, अर्बनाइजेशन फ्यूल ग्रोथ। तो इंडिया का जो पॉपुलेशन का ग्रोथ है 1961 में 0.4 था, मिलियंस में है सब जो डेटा है, बिलियंस में सॉरी, और 2021 तक 1.4। तो आप देख सकते हैं लगातार जो है पॉपुलेशन बढ़ रहा है, इंडिया का पॉपुलेशन है। अभी urban population percentage total population, तो अर्बन पॉपुलेशन मतलब शहर की ओर देखिए बढ़ते जा रहा है। तो पहले दो 1961 में 18% था, अभी ये 36% हो चुका है, तो तेजी से ये बढ़ रहा है पॉपुलेशन, शहर की ओर आ रहा है, गाँव से शहर की ओर आ रहा है। तो rising population urbanization will drive power demand, तो पावर का डिमांड बढ़ेगा क्योंकि लोग शहर में ज़्यादा कंज्यूम करते हैं इलेक्ट्रिसिटी। अभी रिन्यूएबल एनर्जी ग्रोथ जो है आ, क्या क्या है, इंस्टॉल कैपेसिटी जो है फाइनेंशियल ईयर 2015 में देखिए 32 था और 2020 में 87 हो गया, तो काफ़ी बढ़ा है इनका। और percent of energy share in renewable energy, तो इनका जो परसेंटेज है आप देख सकते हो 2015 में 2.2% था रिन्यूएबल एनर्जी का, अभी 9.9 हो गया, तो इन्होंने बढ़ाया है धीरे धीरे करके, जो कि अच्छी बात है। अभी देखिए पीक इलेक्ट्रिसिटी डिमांड जो है फाइनेंशियल ईयर 2015 में 148 था और अभी धीरे धीरे करके ये 2020 में 184 हो गया, तो बढ़ाया है धीरे धीरे करके इन्होंने, या फिर पीक इलेक्ट्रिसिटी का जो डिमांड है वो धीरे धीरे बढ़ा है बोल सकते हैं। अभी renewable energy capacity to increase by financial year 30, देखिए अब ये जो है अपना जो इंस्टॉल कैपेसिटी है वो टू टू एट्टी गीगावाट और वन फोर्टी गीगावाट 2030 तक ले जाने वाले हैं। सोलार का जो है 280 गीगावाट जाएगा और विंड का 140 गीगावाट ये बढ़ाएंगे। तो ये देख सकते हैं ये अलग अलग परसेंटेज दिया हुआ उन्होंने, रिन्यूएबल का 53%, थर्मल का 35, हाइड्रो का 7 और न्यूक्लियर का 2%। तो ये ओवरऑल अपना तेजी से बढ़ाएंगे ग्रोथ। अभी डिसेंट्रलाइज डिस्ट्रीब्यूशन है, a massive B to C future opportunity. देखिए ये डिसेंट्रलाइज डिस्ट्रीब्यूशन मतलब कि ये है कि अभी जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है वो कोल से प्रोड्यूस होती है, तो वो एक ही जगह पावर प्लांट होता है, वहां से इलेक्ट्रिसिटी जाता है। अभी क्या है, सोलार अपने छत के ऊपर में सोलार पैनल लगा करके वहां से आप इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हैं और उसको घर में कंज्यूम कर सकते हैं, तो डिसेंट्रलाइज बोलते हैं इसको। और सोलार पंप, जैसे आप खेतों में पानी डालना है तो उसके लिए आप सोलार पंप चलाएंगे, उसके लिए मतलब आपको अलग से कहीं से लेने की जरूरत नहीं है, आपका खुद ही सोलार जो पैनल रहेगा वही इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करेगा, जो कि अच्छी बात है। और इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग, देखिए इलेक्ट्रिक व्हीकल आने वाला टाइम में गवर्नमेंट गवर्नमेंट ने भी अनाउंस किया है, इलेक्ट्रिक व्हीकल जो है आने वाले टाइम में बहुत तेजी से बढ़ने वाला है इंडिया में, तो उसके लिए चार्जिंग स्टेशन चाहिए। तो Tata POWER एक ऐसा कंपनी है जो अभी तेजी से अपने इंफ्रास्ट्रक्चर रेडी कर रहे हैं ऑल ओवर इंडिया में, आप सभी को पता होगा। तो <clears throat> ये तीनों एरिया में ये बहुत तेजी से भाग रहे हैं Tata POWER. तो जैसे सबसे पहले चलते सोलर रूफटॉप में, तो market size expected to be 30 gigawatt by financial year 26। अभी 2021 में कितना है, 6.6 गीगावाट। तो ये आप सोच सकते हैं कि करीब 5-6 गुना बढ़ने वाला है। अभी जो है कुछ कुछ जो है गवर्नमेंट के कुछ कुछ लॉज होते हैं, गवर्नमेंट के लॉ बड़े बड़े सिटीज़ में है कि आपको अपने रूफ के ऊपर मतलब छत के ऊपर आपको सोलार पैनल लगवाना जरूरी है, ऐसा लॉ बना दिया है यदि आप घर बनवाते हैं तो। तो धीरे धीरे ये इम्प्लीमेंट होगा और लोग जो है इसको खरीदेंगे। अभी सोलार पंप देखेंगे, गवर्नमेंट की कुछ कुछ इनिशिएटिव्स हैं, जैसे गवर्नमेंट ने इनिशिएटिव लिया है कुसुम स्कीम के तहत जो है तो करीब 20 लाख पंप्स लगाए जाएंगे और 35 लाख किसानों के लिए। तो ये गवर्नमेंट कुछ कुछ स्कीम्स लाती है जिसके तहत गवर्नमेंट को किसानों को बेनिफिट मिलता है और इससे जो है लोग किसानों को भी फायदा है और गवर्नमेंट को भी फायदा है और जो tata power है उसको भी फायदा है, तीनों को फायदा है। और <clears throat> अभी जो है प्रोजेक्टेड मार्केट साइज जो है 19,500 करोड़ फाइनेंशियल 26 तक होने वाला है, ये ऐसा एस्टिमेटेड है। ठीक है, तो ये सोलार पंप के बारे में हुआ। तो सोलार रूफटॉप और सोलार पंप्स ये दो इंपॉर्टेंट चीज है। तीस, तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट है इलेक्ट्रिक व्हीकल, ये आप सभी के लिए सबको इम्पैक्ट करने वाला है क्योंकि ये हर कोई कार खरीदेगा उसमें इलेक्ट्रिक व्हीकल में उसको चार्जिंग स्टेशन चाहिए, तो tata power मेजर प्लेयर है। तभी 9.6 से 14.3 million electric vehicle are expected to be road on financial year 26 तक। तो ये काफ़ी बड़ी बात है। अभी फाइनेंशियल 26 में बहुत बड़े बहुत सारे कारें रोड पे आ जाएंगी। तो अभी जो है गवर्नमेंट की कुछ कुछ पॉलिसीज ला रहे हैं कि जो है इस, इसको आप सभी जानते होंगे vehicle scrap policy to improve electrical vehicle adoption. मतलब क्या करेंगे, पेट्रोल डीजल जो कारें हैं उनको स्क्रैप करने की पॉलिसी आ चुकी है गवर्नमेंट की, ताकि लोग इलेक्ट्रिक व्हीकल उसको यूज करें। ये कुछ कुछ इनिशिएटिव ले रहे हैं गवर्नमेंट और कुछ कुछ स्कीम्स ला रहे हैं, कुछ बेनिफिट दे रहे हैं, जैसे जीएसटी का बेनिफिट दे रहे हैं, 5% का इलेक्ट्रिक व्हीकल में बेनिफिट दे रहे हैं, रिड्यूस कर रहे हैं। और आप सभी को पता होगा यदि आप इलेक्ट्रिक व्हीकल यूज़ करेंगे तो पेट्रोल डीजल के जो रेट दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं, तो इसके जो रेट्स बढ़ रहे हैं, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल यदि आप यूज़ करेंगे तो कॉस्ट ऑफ रनिंग जो है उसको गाड़ी को चलाने का काफ़ी कम में हो जाएगा आपका। तो ऐसे काफ़ी सारे एडवांटेज है। अभी हम लोगों ने तीनों में देखा, ये tata power अभी लीडर है। अगला जो है हमारा ये है residential and industrial rooftop solar. अभी आठ आठ गुना ग्रोथ है इसमें। अभी अभी देख सकते हैं ग्रोथ का जो एस्पिरेशन मतलब 2025 तक tata power का है 30% जो है मार्केट शेयर लेने वाले हैं रेसिडेंस मतलब घर के और इंडस्ट्री के छत में लगाने का सोलार पैनल में, जो कि बहुत बड़ा है। अभी देख सकते हैं अभी क्या है गवर्नमेंट tata power का है thirty thousand plus total and fifty thousand residential customer already हैं इनके पास। अभी 500 प्लस मेगावाट इंस्टॉल कर चुके हैं, 40% सी ए जी आर से ये ग्रोथ कर रहे हैं। अभी नंबर वन है ये सोलार के सात साल से, लगातार सात साल में, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। और पैन इंडिया में इनका काफ़ी सारे चैनल पार्टनर है, two fifty two fifty plus channel partner है, पार्टनरशिप करके रखा है ताकि इनकी तेजी से फैले। अभी इनकी की कैपेबिलिटी और डिफरेंशिएटर क्या है, देखिए वर्ल्ड वर्ल्ड क्लास इंजीनियरिंग है इनके पास, इंस्टॉल कैपेसिटी है, क्वालिटी बहुत अच्छी है, चौबीस ट्वेंटी फोर क्रॉस सेवन इनका जो है आ, सर्विस रहता है। आ, ये फ्रॉम स्टार्टिंग से एंड तक जो है ये अपना सॉल्यूशन प्रोवाइड करते हैं, one stop solution provide for all energy and allied needs, complete bill materials, licensing of regulatory approvals, easy financing solution, all needs, home automation, roofing top etcetera.
ठीक है, अभी सेफ्टी भी जो है इनकी काफ़ी अच्छी है। Use of walkway safety lines to avoid accidental mishaps, structure to withstand high wind speed, तो ये इनके सेफ्टी फीचर्स हैं। Channel ecosystem motivate and engage 250 channel partners, programs to leverage positive word of mouth referrals influencer, mouth to mouth publicity करने का भी इनका आ, काफ़ी अच्छा चैनल है। ये इनके कुछ कैपेबिलिटीज है बोल सकते हैं। अभी आगे चलते हैं, Regulator push to solarize water pumps, अभी तेरह गुना ग्रोथ है इनके सोलार वाटर पंप्स में। तो अभी देख सकते हैं, ये चार्ट में या ग्राफ में समझेंगे 2020 में अभी ये जो है ये, ये देख सकते हैं नीले कलर में जो ऑफ ग्रिड है और ये ऑन ग्रिड है, और नंबर ऑफ पंप्स एनुअल, तो लगातार जो है ये सबसे मेन है number of pump, solar water pump जो है अभी 2020 में 91 है और 2025 तक 1138 होने वाला है। तो ये काफ़ी तेज़ी से बढ़ने वाला है आ, जो Tata POWER का, तो ये काफ़ी बड़ा स्कोप है, आप देख सकते हैं। तो ये 10 गुना बढ़ने वाला है, आप समझ सकते हैं पाँच साल में ही। आवर इज आवर इज आउटस्टैंडिंग, मतलब अभी over thirty five thousand pumps across India है। T A T reduce by eighty percent, fifty to seventy percent. So इनका जो टर्न अराउंड टाइम है वो 57%, मतलब काफ़ी जल्दी ये तेज़ी से ये चीज़ों को बदल रहे हैं। मार्केट लीडर है सोलार पंप्स है और डिजिटल रूरल एरिया में डिजिटल है ये, मतलब रूरल इंडिया में तेज़ी से फैल रहे हैं ऑनलाइन के थ्रू बोल सकते हैं। अभी देखिए इनकी कैपेबिलिटीज और डिफरेंशिएटर क्या है। सबसे पहले तो ये टाटा का बहुत बड़ा ब्रांड है इसमें। उसके बाद ये थर्टी इयर्स का इनका मैन्युफैक्चरिंग का एक्सपीरियंस है सोलार में। स्ट्रेटेजिक टाई अप्स, अलग अलग स्ट्रेटेजी टाई अप्स कर रहे हैं पार्टनर के साथ। Extensive network of trained channel partner, इनके पास पार्टनर्स ऑल ओवर इंडिया बिखरे हुए हैं, जिससे ये कनेक्टिविटी अच्छी इनकी और ये फैलाने में आसानी है इनके लिए। Establish supply chain and standardize design, इनके डिजाइन और सप्लाई चेन काफ़ी स्ट्रांग है इनका। डिजिटलाइजेशन फॉर ऑपरेशनल एक्सीलेंस, मतलब ये डिजिटलाइज ऑनलाइन के थ्रू भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं ये। Superior customer service with on site warranty, warranty भी अच्छी है इनकी। और rural marketing and innovative campaigns, अलग अलग तरीके से कैंपेन करते हैं, जैसे चौपाल मीट्स, नुक्कड़ मीट्स, ये सब अलग अलग तरीके हैं गांव में अपने चीज़ों को बेचने का या उनको समझाने का तरीका है। ठीक है, अभी अगला जो है इलेक्ट्रिकल व्हीकल जो है फ्यूचर ऑफ मोबिलिटी। तो <clears throat> ये आप सभी को पता है ये आ, फ्यूचर है इलेक्ट्रिसिटी के लिए, इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए। तो इलेक्ट्रिक व्हीकल जो है उसमें देखिए फाइनेंशियल ईयर 2020 में 2814 का था आ, अपटिक था और 2021 तक ये 5905 का हो जाएगा। सेल्स की बात हो रही है, सेल्स कितने तेज़ी से बढ़ रहा है फोर व्हीलर का। फाइनेंशियल ईयर 2026 तक ये हो जाएगा सिक्स टू एट लैक्स। तो कितनी तेज़ी से ये जो नंबर्स बढ़ रहे हैं आप देख सकते हैं। अभी इलेक्ट्रिकल व्हीकल दो दो साल में देखिए कौन कौन ला रहा है, आप देख सकते हैं। वॉल्वो ला रहा है, जगुआर ला रहा है, टाटा है, महिंद्रा है, ऑडी है, टेस्ला है। अभी देखिए Tata Power emerge as leading as EV charging player in India. अभी देखिए 543 पब्लिक चार्जिंग पॉइंट्स हो चुके हैं ऑलरेडी, 102 सिटीज में है, 20 27 सिटी पेयर्स है नेशनल हाईवे में। 80 ultra high capacity bus charges है मुंबई, अहमदाबाद और जयपुर में इंस्टॉल होने वाले हैं। अभी 300 होम होम चार्जेस भी बना दिए हैं इन्होंने। Prestigious golden award for best innovation at India smart grid forum 21, तो ये इनको अवार्ड्स भी काफ़ी सारे मिल गए हैं। अभी beyond just electric vehicle charging grid to vehicle, देखिए ग्रिड से व्हीकल तक कैसे जाता है इसके ऊपर ये इन्होंने डिजाइन बनाया हुआ है। तो ये ग्रिड है जहाँ से प्रोड्यूस होता है और आपके कार में आता है इलेक्ट्रिसिटी, उसके बारे में बताया गया है। अभी रिन्यूएबल एनर्जी की ग्रोथ ड्राइवर्स, देखिए क्या तीन चीजें जो है वो रिन्यूएबल एनर्जी को आगे बढ़ाएगा। तीन चीजें, डीकार्बनाइजेशन, डिसेंट्रलाइजेशन, डिजिटाइजेशन। डीकार्बनाइजेशन मतलब कि देखिए कार्बन जो है, जब हम लोग पेट्रोल डीजल यूज करते हैं तो कार्बन जो है वो एटमॉस्फेयर में जाता है और हीट प्रोड्यूस करता है पूरे अर्थ में, और इससे काफ़ी सारे चेंजेस हो रहे हैं। तो पेट्रोल डीजल जो है ये एक तो नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स है, मतलब कि वो दोबारा पैदा नहीं हो सकता, उसका लिमिटेड रिसोर्स है, तो उसको भी आ, कम करना पड़ेगा। प्लस कार्बन का जो एमिशन है, कार्बन जो निकलता है जिससे हीट जनरेट होती है पूरे वर्ल्ड में, उसको भी कम करना है, ठीक है। दूसरा जो है डिसेंट्रलाइजेशन, मतलब जैसे अभी प्लांट से केवल इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो रही कोल के थ्रू, अभी क्या है सोलार पंप या सोलार रूफटॉप में सोलार पैनल लगाने का ये भी एक तरीका है, हाइड्रो से है, अलग-अलग तरीके से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने का। डिजिटाइजेशन मतलब कि ऑनलाइन के थ्रू जो है लोगों तक पहुंचने का, ये एक अच्छा तरीका है ताकि जल्दी पहुंच सके, लोगों को जल्दी रीच में आए। ये तीन चीजें चाहिए रिन्यूएबल इंडस्ट्री को आगे बढ़ने के लिए। अभी देखिए ग्रोथ सेगमेंट्स क्या क्या हैं, यूटिलिटी स्केल है और सोलार मॉड्यूल है, सेल मैन्युफैक्चरिंग इनका, और ये बी टू बी है, बिजनेस टू बिजनेस है, और बिजनेस टू कस्टमर जो है रूफटॉप है, सोलार पंप है, ईवी चार्जर्स है। आप चाहे तो इसको धीरे धीरे करके पढ़ सकते हैं, मैंने आपको ये जस्ट हाई लेवल में बता दिया, ठीक है। अभी आगे चलते हैं। Tata Power well position with industry leading position in most renewable energy segment. अभी इसका जो डेटा देखेंगे ये काफ़ी अच्छा डेटा है, आप समझेंगे तो आपको आसानी होगा आगे के लिए सोचने समझने के लिए। देखिए TATA POWER जो है अभी बहुत तेज़ी से इनका जो डेटा है काफ़ी अच्छा रिन्यूएबल यूटिलिटी स्केल में अभी कमीशनड है, इतना बना चुके हैं और इन पाइपलाइन इतना बनाने वाले हैं, ये कलर ऊपर के जो कलर में है। अभी देखिए ये सब बाकी पीछे हैं, अभी भेल है, विक्रम, एल एन टी, महिंद्रा, एस एन डब्ल्यू अभी काफ़ी पीछे है इसमें। अभी देखिए सोलार रूफटॉप इंस्टॉलेशन में आप देख सकते हैं Tata POWER काफ़ी आगे है, 372 है। एज्योर और ये जो दूसरी कंपनीज है इससे काफ़ी नीचे हैं, तो ये सोलार रूफटॉप में इंस्टॉलेशन में आगे है, अभी नंबर वन पे है। रिन्यूएबल कैपेसिटी गीगावाट में देखेंगे अदानी ग्रीन सबसे ऊपर है, अभी थ्री है इंस्टॉल कैपेसिटी और इनका इतना बचा हुआ है, अभी पंद्रह बचा हुआ है। इनका देखिए Tata POWER का 2.7 है और ये भी इनका बढ़ने का चांसेस है। अभी देखिए सोलर वाटर पंप इंस्टॉल जो है टोटल देखिए Tata POWER अभी हाईएस्ट है, इसके आसपास भी नहीं है, फोर्टी फोर थाउजेंड है इनके पास टोटल और ट्वेंटी फोर जो है इंस्टॉल कर चुका है ट्वेंटी फोर थाउजेंड। तो ये अलग और दूसरी कंपनीज हैं, ये इनसे काफ़ी पीछे हैं अभी देख सकते हैं। ईवी चार्जेस, ईवी चार्जिंग में Tata POWER सबसे नंबर वन है, इसके आसपास भी कोई भटक नहीं रहा है अभी देख सकते हैं। जैसे कुछ कुछ कंपनी के नाम दिए, R E I L, E E S S L, Fortum है, ये सब कुछ का, कंपनी के नाम देख सकते हैं। ट्वेंटी सेवन सबसे लोएस्ट है, इसका फाइव फोर्टी थ्री है ईवी चार्जिंग स्टेशन, सबसे हाईएस्ट अभी Tata POWER का है, तो ये काफ़ी तेजी से बढ़ने वाला है इनके शेयर के प्राइसेस। अभी distribution sector to drive next leg of investment in power sector, तो 25% sector investment are marked for the T and D. तो आप देख सकते हैं जो 6.27 lakhs crore investment outline for T and D transmission distribution will need discoms financial head to be address to attract investment. तो अभी इतना इतना अमाउंट का 6.27 लाख का करोड़ का इन्वेस्टमेंट अभी बचा हुआ है ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन में। तो ये एक डेटा है उसके अकॉर्डिंग, आप चाहे तो इसे धीरे धीरे करके देख सकते हैं। अभी देखिए पावर डिस्ट्रीब्यूशन रेवेन्यू जो है सिक्स लाख करोड़ पर एनम है, ठीक है। अभी 275 million customers across India as of thirty first March 2019। अभी देखिए इसमें जो है अलग अलग नंबर्स दिए हैं, आप इसमें देख सकते हैं, इसे समझ सकते हैं कि जो है परसेंटेज 94%, पॉइंट फाइव और पॉइंट सेवन जीरो है गवर्नमेंट डिस्कॉम्स, डिस्ट्रीब्यूशन फ्रेंचाइजी और प्राइवेट डिस्कॉम्स के हैं। तो अभी ये जो है ओवरऑल ये है, इस, इससे आप समझेंगे प्राइवेटाइजेशन ऑफ डिस्कॉम्स। अभी Tata POWER प्राइवेटाइजेशन में आ रहा है, पहले गवर्नमेंट के पास है, अभी सब ये जो इलेक्ट्रिसिटी का है, तो अभी प्राइवेटाइजेशन होगा तो इससे होगा क्या कि Tata POWER को काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है, काफ़ी ज़्यादा अपॉर्चुनिटी, ह्यूज अपॉर्चुनिटी है। अभी Tata POWER का लार्जेस्ट प्राइवेट प्लेयर है, अभी तक का सबसे बड़ा पावर प्लेयर है, आप देख सकते हैं Reliance Infra, C E S C, Torrent Power, Adani जो है सबसे ज़्यादा जो है Tata POWER है, 11.7 है। तो ये काफ़ी बार काफ़ी सारे इनके कंज्यूमर्स हैं, आप देख सकते हैं नंबर ऑफ कंज्यूमर्स है, ये काफ़ी बड़ा है इनका, ठीक है। अभी एक एग्जांपल दिया है प्राइवेटाइजेशन का कि आप देख सकते हैं फाइनेंशियल ईयर 2020 में 2.6 था और उड़ीसा में जब इन्होंने प्राइवेटाइजेशन लिया अपने हाथ में तो 9.1 हुआ, उसके बाद फिर अभी जो है 11.7 हो गया, तो काफ़ी तेज़ी से बढ़ा है नंबर ऑफ कस्टमर्स इनके प्राइवेटाइजेशन होने से। रेवेन्यू का देखेंगे जब फाइनेंशियल 2020 में 11,976 था करोड़, उसके बाद उड़ीसा में जब इन्होंने प्राइवेटाइजेशन किया तो 10,657 हो गया, उसके बाद अभी जो है एक्विजिशन के बाद 22,633 हो गया, तो काफ़ी बड़ा चेंज हुआ है। <coughs> अभी देखिए फाइव ईयर कैपेक्स मतलब क्रोर्स में कितने पैसे चाहिए, 3752 और उड़ीसा अप्रूव्ड कैपेक्स उड़ीसा ने अप्रूव किया अभी 5640 का, और एक्विजिशन के बाद जो 9393 का अभी कैपेक्स बचा हुआ है। अभी आगे देखते हैं, आगे देखेंगे Tata power 2.0 become an allrounder leader. तो जो tata power है अभी ये ऑलराउंडर लीडर बनने वाला है। क्या क्या चीज़ों में, lead in utility sector ESG practice, ठीक है। तो इनके जो है अलग अलग ये जो है तेजी से आगे बढ़ने वाले हैं, उसका इन्होंने सोचा है कि क्या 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 करना है। जैसे DSGI sustainability index constituent by 2025, improve current MSCI ESG BB rating, मतलब रेटिंग बढ़ाने वाले हैं। 60% clean and green portfolio by 2025 तक बनने वाले हैं। Benchmark in water and waste manufacture by 2025 तक होने वाले हैं। तो ये काफी अच्छे मतलब प्रैक्टिसेस कर रहे हैं, 2025 तक इनके टारगेट्स हैं। तो इससे आप समझ सकते हैं काफी अच्छे टारगेट्स कर रहे हैं, जिसके कारण से ये शेयर जो है भाग सकता है। अभी स्केल अप ग्रोथ जो देखेंगे, deleveragence sorry deleverage balance sheet to release capital for growth. तो ये इनका जो ग्रोथ हब है, इस मतलब कैसे कैसे करके बढ़ाएंगे उनका ये प्लानिंग है। अभी देखिए renewable energy business to grow exponentially, आप सभी को पता है रिन्यूएबल एनर्जी जो आगे का फ्यूचर है, तो इसके काफी ज़्यादा पोटेंशियल है। अपॉर्चुनिस्टिक ट्रांसमिशन ग्रोथ ये भी है। Grow customer oriented service business, expand distribution footprint nationally, India पूरे ऑल इंडिया में इनको फैलने का है, इन अपने बिजनेस को फैलाने का है। अभी leverage technology to expand rooftop solar and solar pump, जो छत के ऊपर जो लगता है सोलार और जो वाटर पंप्स है उनको फैलाने का इनका प्लानिंग है। अभी creative innovative low carbon solution for customer through ESCO, home automation and EV charging. तो ये तीन चीजें हैं, रूफटॉप सोलार, वाटर पंप्स और ईवी चार्जिंग और ऑटोमेशन करनी, ये तीन चार चीजें इनकी मेन है। अभी देखिए total utility of the future आगे चल के क्या करने वाला है। Total generation 25 gigawatt of which 25 gigawatt में से 15 गीगावाट जो है रिन्यूएबल एनर्जी से आएगा। 22 के crore EPC rooftop and water pumps. अभी टू करोड़ कस्टमर्स बढ़ाने हैं, उनसे ज़्यादा बढ़ाने हैं। रिटर्न ऑन इक्विटी जो है ट्वेल्व परसेंट से बढ़ना है और इबिटा और डेप्ट जो है थ्री पॉइंट फाइव से कम होना चाहिए। स्मार्ट सॉल्यूशन फॉर कस्टमर्स या ईएसजी बेंचमार्क, तो अलग अलग ये बेंचमार्क है जो सेट करना चाहते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा इनका प्लानिंग है आगे के लिए, ये इनके फ्यूचर के बारे में है। तो आप थोड़ा सोच सकते हैं, समझ सकते हैं इनके काफ़ी अच्छी प्लानिंग है। To become one of the top two energy companies in India, तो ये काफ़ी अच्छा इन्होंने सोच के रखा हुआ है। अभी देखिए go green portfolio and business to customer business, तो इन्होंने क्या जो सोच के रखा है कि पूरा ग्रीन रहना चाहिए इनका पोर्टफोलियो। इसका मतलब है कि रिन्यूएबल एनर्जी के सेंस में ये लोग बोल रहे हैं। तो टू इंटू मतलब double capacity growth to twenty five gigawatt, two third of portfolio clean and green. तो आप देख सकते हैं इस ग्राफ से समझ सकते हैं। देखिए ये क्या है, 2025 तक इनका कैपेसिटी कैसा रहेगा। सोलार का जो है 28 परसेंट, हाइब्रिड जो है 28 परसेंट, विंड जो है चार परसेंट, हाइड्रो जो है चार percent, waste and heat recovery तीन परसेंट, थर्मल से थर्टी थ्री परसेंट। तो इन्होंने सोच के रखा है 2025 तक का। अभी पोटेंशियल अपसाइड टू फाइनेंशियल 2025 टारगेट ऑफ एट, मतलब आठ गुना कस्टमर्स बढ़ाने का सोच रहे हैं। ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन में दो गुना आ, और इनके रेवेन्यूज भी बढ़ाने के ये सोच रहे हैं। तो अभी देख सकते हैं कस्टमर्स हैं फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार दो हज़ार बीस में 2.6 मिलियन रेवेन्यू था eleven thousand nine seventy six crore और टारगेट है अभी 2025 तक का दो हज़ार कस्टमर का है 20 मिलियन का टारगेट है और रेवेन्यू का है पच्चीस हज़ार करोड़। तो सोच सकते हैं पाँच साल में सीधा बारह हज़ार से पच्चीस हज़ार डबल होने के इनके रेवेन्यू के चांसेस हैं, इन्होंने सोच के रखा हुआ। अभी multiple multifold growth in customer oriented business, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया फाइनेंशियल ईयर 2020 में रेवेन्यू जो है 687 है, रूफटॉप सोलर पैनल का है ये 10,000 से ऊपर का है, माइक्रो ग्रिड्स में 600 करोड़ से ऊपर का है, न्यू बिजनेस में साढ़े तीन हज़ार करोड़ से ऊपर का है इनका, और फाइनेंशियल ईयर 2025 तक 14,000 से ज़्यादा का इनका टारगेट है। तो काफ़ी अच्छे टारगेट्स इन्होंने बना के रखे हुए हैं। अभी देखिए re relocate capital employed in growth business, तो अभी capital capital employed as of as on thirty first March 2021 तक अभी इनका क्या है, 39% जो है कोल और सीजीपीएल से है, रिन्यूएबल से 30% है, थर्मल से 13, थर्मल और हाइड्रो से 13 है, और ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूटर डिस्ट्रीब्यूशन से 18% है इनका। तो ये इनका ओवरऑल आप देख सकते हैं कैपिटल एम्प्लॉयड कितना कैपिटल पैसा लगाया हुआ है।
अभी देखिए 60,000 टू 65,000 करोड़ कैपेक्स टिल फाइनेंशियल ईयर 25 तक, इतना इनको कैपेक्स चाहिए, इतना बड़ा अमाउंट का इनको कैपेक्स पैसा चाहिए 2025 तक। अभी देखिए रिन्यूएबल के लिए इन्होंने 71% देने वाले हैं, ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन के लिए 21%, सर्विस बिजनेस के लिए 3%, थर्मल और हाइड्रो के लिए 5%। ठीक है, ये आपका कैपेक्स चाहिए। इनको कैपिटल जो चाहिए, कैपिटल एम्प्लॉयड 2025 तक, कस्टमर सर्विस जो है 5%, रिन्यूएबल 58% और ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन 17% और 7% जो है थर्मल हाइड्रो में और कोल में जो है 13%। तो इस तरीके से आपने तीनों अलग-अलग तरीके से इनका देखा, इन्वेस्टमेंट अभी का करंट का और फाइनेंशियल 2025 तक का प्लानिंग आपने देख लिया। ठीक है, अभी shift capital employed from CGPL and thermal business to high return business, तो इनका प्रॉफिट कमाने का इन्होंने प्लान किया हुआ, तो कैसे कैसे करेंगे उसको बताया। अभी देखिए create long term share holder returns, अभी मतलब कि इसका मतलब क्या है कि जो शेयर खरीदेंगे उनका बेनिफिट कैसे होगा उसके बारे में इन्होंने बताया है। Target growth driven by renewable, renewable energy distribution customer service business. 2020 तक 28, अभी 2020 तक इसका इनका कितना था 28,948 का रेवेन्यू था। 2021 में 33,000 और फाइनेंशियल 2025 तक ये डबल करने का इनका रेवेन्यू का प्लान है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स का देखेंगे 2020 में 1231 और 2025 तक ये 3 गुना करने का इनका प्लान है। Return on capital employed equity financial 2019 में आर ओ ई जो है वो 6 था, 6% और 2025 तक ये 12% से ज़्यादा इनका ग्रो करने का चांसेस है, ये सोचा इन्होंने। अभी इनका जो उधारी है, उधारी जो है ओवरऑल उधारी वो 2019 5.28 था और 2025 तक ये 3.5 से कम कर देंगे ऐसा सोचा इन्होंने, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो इस तरीके से मैंने आपको लॉन्ग टर्म इस, इसका व्यू बताया, आपको इसका थोड़े कंपनी के बारे में डिटेल बताया। तो अभी डिटेल बताने के बाद हम लोग इसका थोड़ा एक बार देखते हैं, जो हमेशा हम लोग देखते हैं फाइनेंशियल और FUNDAMENTAL, तो एक आइडिया मिलता है कि हमें क्या करना चाहिए। और फिर लास्ट में सोचेंगे हमें कितने टाइम के लिए कितना अमाउंट इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, वो हम लोग उसके बाद सोचेंगे। आइए देखते हैं इस कंपनी के फाइनेंशियल में, Tata POWER के फाइनेंशियल के बारे में देखेंगे। रेवेन्यू में देखेंगे 2021 में 32,468 करोड़ का था, उससे पहले 29,136 करोड़ का था। तो लगातार इनके रेवेन्यू बढ़ते जा रहे हैं, जो कि अच्छी बात है। नेट प्रॉफिट देखेंगे 2021 में 611 करोड़ का था, उससे पहले 774 करोड़ का था, उससे पहले 1329 करोड़ का था। तो ये इनके नेट प्रॉफिट है। अर्निंग पर शेयर देखेंगे 2021 में 3.17 है, उससे पहले 3.12 है ईपीएस। अभी शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं। प्रमोटर के पास जो है आ, जून 2021 में 47 परसेंट है, लगातार उतना ही है। इनके शेयर प्लेज हैं बट बहुत ही कम है 1.4 परसेंट, जो कि बहुत ही नेग्लिजिबल है बोल सकते हैं, तो ये ठीक है, चलेगा इतना। एफआई के पास जो है करीब साढ़े ग्यारह परसेंट है, पहले बारह परसेंट था तो हल्का सा घटाया है बट ठीक है। डीआई का देखेंगे, डीआई के पास भी होल्डिंग है सत्रह परसेंट है, उससे पहले बीस परसेंट था, तो डीआई के पास भी ठीक ठाक होल्डिंग है। अभी पब्लिक के पास देखेंगे चौबीस पच्चीस परसेंट है, उससे पहले बीस परसेंट, तो पब्लिक के पास ज़्यादा है, तो इनके शेयर होल्डिंग पैटर्न भी अच्छे हैं। अभी चलते हैं, अभी लास्ट में हमें ये देखना है कि हमें क्या करना चाहिए। देखिए ये शेयर जो है TATA POWER काफ़ी अच्छा शेयर है, हमें ये LONGTERM के लिए इसे इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। एक ठीक ठाक अमाउंट जो है आप इसमें इन्वेस्टमेंट करके छोड़ सकते हैं। इस, इस शेयर को बेचने वाला ये शेयर नहीं है, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी व्हीकल्स और इनके जो कैपेबिलिटीज़ है या फिर इनकी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस या इन्होंने सोच के रखा है, यदि उसके अकॉर्डिंग ये लोग चलते हैं तो इनको काफ़ी सारे बेनिफिट होने वाले हैं। और टाटा एक बहुत अच्छा ब्रांड है, LONGTERM investment के लिए ये शेयर काफ़ी अच्छा है, तो आप चाहे तो इसमें ठीक ठाक अमाउंट इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो इन इसमें इन्वेस्टमेंट करेंगे तो अपने सोच समझ करके इन्वेस्टमेंट करिए, अपना खुद का रिसर्च भी करिए। ये मेरी सोच थी, ये मेरी एनालिसिस थी, बिना किसी के बोलने पे पैसा ना लगाएं। ये एक Disclaimer है क्योंकि पैसा आपका है, प्रॉफिट लॉस आप ही का होगा, तो अपना खुद सोच समझ करके रिसर्च करके ही पैसा लगाएं। बट ये एक सजेशन है कि ये अच्छा शेयर है, आप चाहे तो इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, बट थोड़ा रिसर्च कर लें। तो आपको कैसा लगा ये वीडियो, आप मुझे कमेंट करके बताइए, या आपके पास कोई और न्यूज़ या कुछ और लगता है TATA POWER के बारे में, या टारगेट लगता है अगले पाँच साल में कितना हो सकता है या दस साल में, आप बता सकते हैं। और आप कितने टाइम तक इसे इन्वेस्टमेंट करना चाहेंगे वो भी कमेंट में लिख सकते हैं। या फिर आपको कोई और कंपनी लगती है, अदानी ग्रीन या कोई और कंपनी जो बहुत तेज़ी से भाग सकता है, आप वो भी कमेंट में डाल सकते हैं। और आप लाइक डिसलाइक कर सकते हैं इस वीडियो को, और यदि आप ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा मेरे एक Telegram Channel है जहां पर मैं Free के intraday future option swing trading call देता हूं, बिल्कुल Free है। उसका लिंक मैं अपने यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जा करके इसे ज्वाइन कर सकते हैं। और वहां पर जो भी कॉल दिए जाते हैं वो बिल्कुल education purpose के लिए है। तो इस तरीके से ये वीडियो मैं ख़त्म करता हूँ, मिलते हैं अगले वीडियो में। और यदि आप TATA POWER share में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो ये शेयर आपके लिए प्रॉफिटेबल रहे। धन्यवाद।